दोस्तों, इस रिमझिम बारिश में अगर आपको भी मेरी तरह कुछ चटपटा, तीखा और गर्मा गर्म खाने का मन होता है तो आप मेरे इस recipe को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। बहुत ही अलग हटके इसका स्वाद है, बहुत ही नया नाश्ता है। मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस नए से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो अगर आपको आज की recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कीजिए। तो मूंग वड़ा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप मूंग की दाल ली है, जिसे बिना छिलके वाली मूंग की दाल भी कहते हैं या फिर धुली हुई मूंग की दाल भी कहा जाता है। दाल को हम अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद हम इसे चार घंटे के लिए पानी में भिगो के रखेंगे ताकि दाल अच्छे से फूल जाए। लेकिन अचानक से बारिश हो जाए और वड़ा खाने का मन हो तो आप इसे एक घंटे के लिए भी भिगो के रख सकते हैं। वो कैसे? इसे गर्म पानी में भिगो के रखिए। यानी दाल धोने के बाद आप उसमें अच्छे से गर्म पानी डालिए तो दाल जो है एक घंटे में फूल के तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर तो मैंने इसे गर्म पानी में ही भिगोया है। दाल में से मैंने सारा पानी अलग कर दिया है और अब हम इसे डाल देंगे मिक्सी जार में, क्योंकि दाल को हमें यहाँ पर पीसना होगा। तो पीसने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और जार का ढक्कन लगा के इसे बिल्कुल महीन पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसे बिल्कुल मैंने फाइन पेस्ट बना लिया है। तो हम मूंग की दाल के pakode बनाते हैं ना, तो उसमें तो हमें इसे थोड़ा सा दरदरा रखना पड़ता है, लेकिन हम यहाँ पर वड़ा बना रहे हैं ना, तो इसे अच्छे से पीसे। तो अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक, लगभग आधी छोटी चम्मच नमक को मिक्स कर लेंगे। और अब हम यहाँ पर दाल को अच्छे से फेंटेंगे। तो फेंटने के लिए हम अपने हाथों का ही यूज़ करेंगे, लेकिन अगर आप चाहें तो विस्कर से भी इसे फेंट सकते हैं। लेकिन अगर हाथ से फेंटेंगे ना तो ये बहुत ही अच्छे से फूल जाएगा। तो हम इसे तब तक फेंटेंगे जब तक जो इसका कलर है ना थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाता और दाल अच्छे से फूल नहीं जाती। आप देख सकते हैं ना इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो चुका है और दाल यहाँ पर बहुत ही बढ़िया से फूल चुकी है। तो दाल को भी मैंने साइड में रख दिया है और अब मैंने यहाँ पर लिए हैं उबले हुए आलू। ये पाँच से छः उबले हुए आलू हैं, आप देख सकते हैं थोड़े छोटे भी हैं और थोड़े बड़े भी हैं। आलू को हम यहाँ पर छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके यहाँ अभी बारिश शुरू हुई है या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छे से तोड़ लिया है और अब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप भीगा हुआ पोहा। यानी मैंने आधा कप पोहा लिया था, उसे अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद मैंने इसे दस मिनट के लिए भिगो के रखा हुआ था। तो पोहा डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच नमक, एक चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा हम डाल देते हैं हल्दी पाउडर। इसी के साथ एक चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच हम डाल देते हैं सौंफ और इसी के साथ खटास के लिए हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। इसकी जगह आप चाट मसाला या फिर नींबू का रस भी ले सकते हैं। एक चम्मच हम डाल देते हैं चीनी और आधी चम्मच हम डालेंगे गरम मसाला और चार से पाँच मैंने हरी मिर्च ली है जिसे बारीक काट लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। तो मैं इसे थोड़ा तीखा और चटपटा बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर हरी मिर्च और लाल मिर्च का यूज़ ज़्यादा किया है। इसी के साथ हम यहाँ पर बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी डाल देते हैं। अब इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें पोहा डालने का एक रीज़न ये भी है कि जब हम इसे शेप देंगे ना तो बहुत अच्छे से इसमें शेप आ जाएगा, क्योंकि क्या होता है कि कई बार आलू जो होता है ना थोड़ा चिपचिपा या गीला सा आता है तो हम उसे इस तरह से शेप नहीं दे पाते हैं। लेकिन अगर थोड़ा सा पोहा डालेंगे ना तो बड़ी आसानी से हम इसे शेप दे पाएंगे। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर छोटी साइज़ की बॉल बना ली है। बस इसी तरह से हमें यहाँ पर सारी बॉल्स बना के रेडी करना है।
अब हमारे बैटर को भी हम देख लेते हैं। बैटर में हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हम हींग डाल देते हैं बढ़िया से स्वाद के लिए। तो एक बार इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो हल्दी पाउडर डालने से इसका कलर बहुत ही बढ़िया से आएगा। आप देखिए यहाँ पर बढ़िया से मैंने मिक्स कर लिया है और इस तरह का बैटर हमारा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। बस इसी तरह से इसकी कंसिस्टेंसी हमको रखना है। तो चलिए अब बारी है इन वड़ों को तलने की। तो एक एक बॉल बैटर में इस तरह से डालते जाएंगे और चम्मच से इसके ऊपर बैटर लगा देंगे और चम्मच से उठाकर हम इसे गरम तेल में तलते जाएंगे। तो यहाँ पर तेल मैंने पहले से ही गरम कर रखा है। तो चम्मच से डालने से इसमें बढ़िया से शेप आता है। अगर आप चाहें तो इन वड़ों को हाथ से भी बना सकते हैं। तो एक बार तेल गर्म हो जाए, इसके बाद गैस का फ्लेम आप मीडियम कर दीजिए और एक एक वड़ों को उठाते हुए इसमें डालते जाइए। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालें, बस आसानी से जितने फ्राई हो जाए बस उतने ही इसमें डालें। अब दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए इन्हें बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप दाल अच्छे से फेंट लेंगे ना तो आपको मीठा सोडा या इनो डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी, एकदम से बढ़िया से फूल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इन वड़ों को वैसे तो आप सॉस के साथ खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे चटनी के साथ खाना चाहते हैं तो मैंने अपने चैनल पे कई तरह की चटनी की recipe डाली है। अगर आप बोलेंगे तो उनकी लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया से कलर आ चुका है, बाहर से एकदम क्रिस्पी से हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने आलू बड़ा बेसन के साथ तो कई बार बनाया होगा, लेकिन आप इसे एक बार मूंग की दाल के साथ ज़रूर से ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया इसका स्वाद आएगा। तो बारिश के मौसम में गर्मा गर्म बड़ों को इंजॉय कीजिए। आज की recipe आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए, और अगर recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो जो नीचे लाल बटन दिख रहा है ना, उसे क्लिक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक नई recipe के साथ।